आजकल माताएं बहनें भी व्यासपीठ पर बैठकर कथा भागवत का अनुष्ठान करती हैं, क्या यह सही है? क्या शास्त्र में इसकी अनुमति है? कृपया बतलाएं। देखिए, ऐसा है, जिन भी महानुभाव का यह प्रश्न है, उत्तम प्रश्न है। आज बहुत बड़ी संख्या में हमारी बेटियां, बहनें, माताएं व्यास मंच पर व्यास आसीन होकर के भागवत आदि पुराणों का सविधि अनुष्ठान के रूप में वाचन कर रही हैं। हमारे यहाँ सनातन पद्धति में स्त्रियां बहुत पढ़ी लिखी बहुत समय से हुई हैं। ऐसा नहीं कि आज शिक्षा बढ़ गई है। हमारे यहाँ बहुत शिक्षित और बड़ी ही विज्ञ महिलाएं पहले भी हुई हैं, जिनमें प्रसिद्ध नाम है गार्गी आदि का। तो वह बड़ी विद्वान हुई, विदुषी महिलाएं हुई। महिलाओं का पढ़ना, महिलाओं का शास्त्रबोध अत्यंत अनिवार्य है, क्योंकि महिलाओं में शास्त्रबोध नहीं होगा तो क्या करें क्या नहीं करें और उनको जानकारी नहीं होगी, वो ठीक से अपना कर्तव्य नहीं कर पाएंगे। आने वाली पीढ़ी को शिक्षा और संस्कार माताएं देती हैं, इसलिए उनका संस्कारवान होना, उनका शिक्षित होना अत्यंत अत्यंत अनिवार्य है। खूब पढ़े मदालसा की तरह, गार्गी की तरह, और खूब विद्वान बन करके, विदुषी बन करके अपनी संतान को शिक्षित करें, अपनी संतान को संस्कारवान बनाएं और संतान के साथ साथ समाज को भी संस्कार बनाने में माताएं आगे रहें। अग्रणीय भूमिका माताओं की हर जगह रहती है, इसमें भी रहे और रहना चाहिए। लेकिन यदि बात की जाए अनुष्ठान की, तो अनुष्ठानात्मक विधि से व्यासपीठ पर बैठ करके कथा का वाचन करना यह शास्त्र सम्मत स्त्रियों के लिए नहीं है। उसका सीधा सा कारण आप स्वयं समझ सकते हैं कि माताओं में जो एक सहज धर्म है, मासिक धर्म, यदि अनुष्ठान की तिथि सुनिश्चित है, कथाओं के क्रम जैसे लगातार बने होते हैं, वो कहा जाता है कि माताओं के शरीर की अशुद्धि के बाद उनको पूजा के स्थान पे नहीं जाना चाहिए, अमुक अमुक वस्तुओं को नहीं छूना चाहिए। ये निर्विवादित रूप से सर्वमान्य बात है। तो यदि ऐसी परिस्थिति में उन्होंने अनुष्ठान ले रखा है, भागवत का अनुष्ठान चल रहा है, सप्ताह क्रम के बीच में यदि वो मासिक धर्म आदि हो जाता है तो उस समय वह कृत नष्ट होगा, कर्ता का भी हानि होगी और उनकी भी हानि होगी। इसलिए माताएं व्यास गादी पर बैठ करके कथा करने के बजाय समाज को खूब उपदेश दें, उपदेश देने का मतलब है सुंदर संस्कार दें, शिक्षा दें। तो भगवत चर्चा करने के लिए सबका अधिकार है। भगवत चर्चा करने के लिए अनाधिकार अधिकार की चर्चा नहीं है, वो कोई भी हो, भगवत चर्चा सब कर सकते हैं, भजन सब कर सकते हैं, भगवत प्राप्ति का अधिकार सबको है, भगवत चर्चा का सबको अधिकार है, सत्संग का सबको अधिकार है। लेकिन व्यास मंच पर बैठ करके अनुष्ठान की विधि से करने के लिए शास्त्र जो है अनुमति प्रदान नहीं करता। तो यदि हम लोग शास्त्र अनुसार चलेंगे तो बहुत अच्छा होगा। बाकी तो आजकल सभी लोग अपने मनमुखी ढंग से कार्य कर रहे हैं, जैसी भगवान की इच्छा। पर आपने प्रश्न किया तो हमें वही उत्तर देना चाहिए जो शास्त्र सम्मत है। यद्यपि ऐसे उत्तर से अनेक लोगों का मन क्षुब्ध होगा और अनेक लोग इस पर टीका टिप्पणियां भी कहेंगे, लेकिन जो शास्त्र कहता है वही हम कहें, ये हमारा कर्तव्य है। हम किसी का विरोध नहीं करते, हमें किसी से कोई परेशानी नहीं है। हमारी बेटियां खूब शिक्षित हों और वो समाज को खूब बढ़िया शिक्षा भी दें, अच्छी बात है। लेकिन जो शास्त्र की बात है वो यही है कि माताओं को, बेटियों को व्यास मंच पर आसीन होकर के अनुष्ठानात्मक ढंग से कथाओं के अनुष्ठान नहीं करने चाहिए।